नमस्कार दोस्तों, देखिए मैंने इसके पहले वाले वीडियो में यहाँ पर बात किया था इसके T L four three one के बारे में। तो ये इसका एनोड है, एनोड ग्राउंड रहेगा और ये है इसका वोल्टेज रेफरेंस का पिन, ठीक है। और ये है कैथोड और इसका ये ऑप्टो कपलर है 817। यहाँ पर ये एनोड है और ये कैथोड है, यानी कैथोड कैथोड से जुड़ेगा, ये याद रहे। और कैथोड को के से भी इंडिकेट करते हैं। यहाँ पर जैसे लिखा हुआ सी से लिखा हुआ है इसका, लेकिन ये जो है अगर इंडिकेशन अगर आप देखेंगे तो के से भी इसका इंडिकेशन होता है कैथोड का। जैसे सी आर टी में वहाँ पे जो कैथोड बने होते हैं आर जी बी, वो के से देखिए वहाँ भी जो है इंडिकेट होता है और सी से भी जो है इसका जो है कैथोड लिखा जाता है। तो ये बात ध्यान में रहे। अब यहाँ पर कैथोड और कैथोड से कनेक्ट किया गया है। पिन नंबर एक है, पिन नंबर दो है, ये पिन नंबर तीन है। यहाँ पे यह पॉजिटिव आता है यहाँ पे इसके एनोड वाले पिन पे, और यहाँ पे कैथोड पे निगेटिव, तब इसके अंदर जो एलईडी होती है वो ग्लो करती है। और जैसे जैसे यहाँ पे ड्रॉपिंग होगा उसी के अनुसार जो है यहाँ पे इसकी जो अंदर की एलईडी है वो ग्लो करेगी और इसकी जो बेस बायसिंग है अंदर वो चेंज होगा। अब यहाँ पे जस्ट अगर यहाँ पर देखेंगे वन टू थ्री, तो ये क्या है, ये इस साइड में जो है प्राइमरी साइड में ये ग्राउंड रहेगा। ये अभी ये ये भी ग्राउंड हो गया इसके सामने और ये भी ग्राउंड हो गया, यानी ये सेकेंडरी का है और ये प्राइमरी का है। ये दोनों आपको पहचानने के लिए ऑप्टो कपलर को मैं इस प्रकार से इसको डिज़ाइन किया है, ठीक है। और इसमें कुछ और हमने परिवर्तन किया है इसको समझाने के लिए। अब यहाँ पर आप इसको और भी स्पष्ट तरीके से देख देख सकते हैं कि जैसे हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है और यहाँ पे जो सप्लाई बन रही है इस कैपेसिटर के द्वारा फिल्टर करके यहाँ जो है एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है और ये है स्विचिंग स्विचिंग डिवाइस, ये है मॉसफेट, ठीक है। और यहाँ पे जो इसका ये दिखाया गया है ड्राइव वोल्टेज, ये है गेट ड्राइव वेवफॉर्म, यानी इसी तरीके से इसका डीएसओ में आपको देखने को मिलेगा। अब इसमें डिफरेंस क्या है कि इसके गेट पे जो भी पल्सेज आते हैं, तो जैसे मान लीजिए इस तरीके से पल्स यहाँ पे आया, तो जिस समय ये ऊपर की तरफ देखिए इस आकार का पल्स यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है इसके गेट पे, तो सेम उसी के समय यानी उसी टाइम यहाँ पे ड्रेन पे जो पल्स बनेगा ये इस तरीके से बनेगा। यानी ये अगर यहाँ पे ऊपर होने का मतलब ऑन स्थित है, ये इसकी यहाँ से यहाँ तक ये ऑन है, तो उस समय क्या होगा, ये यहाँ पे ऑफ रहेगा। फिर जैसे ये ऑफ होगा यहाँ से यहाँ तक, तो फिर ये ऑन हो जाएगा। कहाँ पे, यहाँ पे। ये है इसका ड्रेन का ये जो वोल्टेज है, ड्रेन के वोल्टेज की जो उतार चढ़ाव होगी इसकी ड्राइव के अनुसार इसका वेवफॉर्म सेम उल्टा होगा। जैसे जो गेट से उसका जो ड्राइव ड्राइव पल्स आएगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सेम उल्टा होगा। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखें।
अब इसमें देखिए हमने जो है बात किया था, कुछ लोग जो है हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज और कॉल भी आए हैं और उसमें काफ़ी नए लोग हैं और नए लोगों का जो काफ़ी कन्फ्यूज़न है, उनके कन्फ्यूज़न को देखते ही हमने जो है वो सब सारी चीज़ों को बताना स्टार्ट किया है कि मतलब वो बहुत लोग इतने वीडियो देख के निराश हैं और उनका थोड़ा सा कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा हो गया। तो मैं उनसे यही चीज़ कहूँगा कि इसमें देखिए ओवर इन्फॉर्मेशन के चक्कर में मत पड़ें, क्योंकि ओवर इन्फॉर्मेशन बहुत है। तो आपको जो ज़रूरत है, जो डिमांड है, उसी के अनुसार आपकी लर्निंग जो है स्टार्ट करनी है। देखिए ये आने वाला जो नया साल है, ये भी एक साल से ज़्यादा नहीं रहेगा, तो इसलिए जो मतलब आपको लर्न करना है उस पर बहुत ही देखें कि क्या डिमांड है और हमको किस मतलब उस पर काम करना है, उस चीज़ों को आप रीड आउट कर लें पहले से। और कोई बहुत जल्दी ऐसा नहीं आपको एक्शन लेना है कि बहुत जल्दी ही जनवरी में ही उसको हम ये सोच लें कि हमको स्टार्ट करना है नए साल पे। आप बहुत इत्मीनान से उस चीज़ को सोच लें, समझ लें। इसलिए हमने जो है अभी बहुत आस्ते आस्ते आप लोगों के सारे जो कमेंट देख के, और मैं जैसे कुछ लोग वहाँ पे बोले हैं कि मैंने जो है इस फील्ड को छोड़ दिया था और फिर से जो है यू टर्न लिया है इसमें आने के लिए, और कुछ लोग हमको देखकर पहले से ही इस फील्ड में आए हैं और काफ़ी लोग जो है हमारे चैनल पे वीडियो देख के अपने काम भी कर रहे हैं। तो मैं वो सब सारे मैसेजों को पढ़ा हूँ, देखा हूँ और समझा हूँ, और कुछ लोग से मेरा वादा भी था उन सब सारी चीज़ों को पूरा भी करना है। तो इस हिसाब से हमें जो भी काम करना है, देखिए मोर इंफॉर्मेशन नॉलेज जो है बहुत ख़तरा होता है, तो इसलिए हैंग करने लगेगा ब्रेन। तो जो ज़रूरत है उतनी ही चीज़, जैसे मान लीजिए आपका वहाँ पे देखें प्लाज्मा टीवी जैसे नहीं है, या आपके आसपास जो भी काम करना है, आप प्लाज्मा टीवी पे ध्यान दे रहे हैं या उसका जो नॉलेज है कलेक्ट कर रहे हैं, तो वो बेकार है क्योंकि उसके डिमांड नहीं है। जिस नॉलेज को आपको कलेक्ट करना है, जिसके डिमांड है, मान लीजिए आपके पास अभी भी सीआरटी आ रहे हैं तो वो आपके लिए फ़ायदा है, उसके लिए आप नॉलेज इकट्ठा कर लें या उससे रिलेटेड सारे सर्किट को या और भी चीज़ें, क्योंकि अभी भी आपके लिए वो लाभ है। लेकिन जिस एरिया में वो चीज़ें नहीं है, सीआरटी नहीं है, तो अपने एरिया के वाइज जो है आप काम करें। जो आपका आसपास का जो 20 किलोमीटर, 25 किलोमीटर, 30 किलोमीटर का रेंज है या अभी जो आसपास का है, वहाँ पर उस चीज़ को देखें डिमांड क्या है, तो उसके अनुसार आप जो है उस फील्ड को चॉइस करें और उस फील्ड में कोई एक स्टेप लें और बाद में स्टेप को बढ़ा भी सकते हैं।
तो हमको जो इधर अपना इधर काम करना है, समझाना है, बताना है, मैं इस पर इजी से इजी मेथड को बता रहा हूँ और उसे समझने की कोशिश करें। देखिए, हम भी जो है इसमें बहुत गहरे से इसका जो एक्सपेरिमेंट करते हैं, जो इसको फीलिंग में लाते हैं, समझते हैं, वही चीज़ें हम आपको शेयर करते हैं। और आप सब, आपको भी ये चीज़ें कहते हैं कि फीलिंग फीलिंग मतलब कि जैसे हम यहाँ पर कुछ भी बता रहे हैं तो ये आपको ये नहीं है कि आप इसे मान भी लें, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन करना सीखें। आप कहीं भी सीखते हैं, कहीं भी वो कुछ भी लर्न करते हैं या समझते हैं, तो वहाँ पे एक है कि क्वेश्चन मार्क ज़रूर लगाएं अगर आपको समझ में नहीं आता है, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन मतलब होता है कि आप कैसे, कोई मान लीजिए हम ऐसे कह रहे हैं कि यहाँ से वोल्टेज ये यहाँ सेकेंडरी में ट्रांसफ़र होता है तो यहाँ पे एक मैग्नेट बनता है, तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन कर सकते हैं कि कैसे मैग्नेट बनता है, तो उस चीज़ को दिखा भी सकते हैं, बता भी सकते हैं। हाँ देखिए यहाँ पे ऐसे हम किसी मेटल को लाते हैं लोहे के, तो ये देखिए चिपकता है जब इसमें स्विचिंग होता है, और अगर इसको हम कोर को निकाल दें तो फिर क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा, यानी स्विचिंग इसमें चल रही है और कोर को निकाल दें, तो अब उसको आप जो हम कह दें वो चीज़ों को मानना भी तो ज़रूरी नहीं है, आपको ये प्रैक्टिकली करना भी चाहिए कि ताकि ये मतलब आपके फीलिंग में ये स्टोर हो जाए कि ये ऐसे ऐसे वर्क करता है, इसके इफ़ेक्ट ऐसे होते हैं। यानी मैग्नेट के इफ़ेक्ट पहले मैं जो कह रहा हूँ आप वही देखेंगे, और बाद में जब जो आप प्रैक्टिकल करेंगे तो उस पर जो आपका एक्सपेरिमेंट होगा वो आपका सॉलिड हो जाएगा। फिर आपको इसमें वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये आपका टॉपिक एंड हो जाएगा, फिर नेक्स्ट चैप्टर आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसे ऐसे जितने भी टॉपिक हैं उस चीज़ को, चैप्टर को क्लोज करते हुए आगे टर्न लेते हुए चलने की ज़रूरत है, और जैसे जैसे अपडेट होते जाएंगे वैसे वैसे टेक्नोलॉजी के हिसाब से आगे बढ़ने की ज़रूरत है। और जो हमारे ओल्ड मतलब टेक्नीशियन है उनको मैं इसलिए उस पर बता रहा था ये जो फ्रिक्वेंसी के बारे में, क्योंकि वो जो थ्री डी वीडियो आपने देखा है उस पर जो मैंने दिखाया है, जो बाहर निकलते हुए देखे हैं आप, तो उसमें देखिए हमने इस चीज़ को बताया है कि जैसे ये उसमें हमने आपको एक चीज़ बताया है कि जैसे यहाँ पर देखें ये है हमारा मान लीजिए अर्थ है, पृथ्वी, और ये नीचे पानी है, वाटर, ठीक है, और ये ऊपर स्काई है। अब ये एरो जो है ऊपर की तरफ है, स्काई की तरफ, आकाश की तरफ, और ये है इसका ग्राउंड की तरफ। तो ये जो हमने उस पर दिखाया कि ये जो थ्री डी इमेज है बन रहा है, तो उसमें आप देखे होंगे तो जो हमने बॉडी वेट की बात की है कि ऊपर जाने पे यहाँ पे बॉडी वेट लॉसेज हो जाते हैं, लेकिन कॉन्शियस हमारा चेतना तब भी काम करता है। तो मैंने इस चीज़ को इंडिकेट किया है कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, समझ रहे हैं, सोच रहे हैं, वो चीज़ें यहाँ भी ज़िंदा रहती हैं, लेकिन ये हमारा जो बॉडी लेवल है यहाँ ऊपर जाके जो है अनबैलेंस हो जाता है। लेकिन ये अनबैलेंस नहीं होता, ये वहाँ अपने उसी फॉर्म में रहता है जो यहाँ पे रहता है। तो हमने आपकी इसकी जो मतलब चेतना की जो मतलब वेवलेंथ है, इसकी ऊंचाई को बताया है एक दूसरे का एग्जांपल लेकर, जैसे स्पेस में वैज्ञानिक जाते हैं, ठीक है, उसको अब यहीं पे सेम जैसे हम यहाँ पे हल्का हो जाते हैं तो ऐसे वहाँ से जो भी आ रही ये सारी चीज़ें हैं, जैसे आपको थ्री डी पिक्चर देख रहे हैं तो यहाँ भी वही उसका कंडीशन इस समय आपको देखने को मिलेगा। तो आप उसको अगर पकड़ेंगे या उसको देखेंगे तो आपको दिखाई नहीं देगा, लेकिन फीलिंग दूर से देखने पे मिलेगा कि बाहर निकल आया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को कैसे आपको जो है होता है, इसको समझना है, इसलिए क्योंकि टेक्नोलॉजी का अगर नहीं समझेंगे तो आपको एक मैजिक लगेगा, जादू लगेगा, और इस जादू के चक्कर में आप फंस जाएंगे, ठीक है। और जब किसी चीज़ को टेक्नोलॉजी को जान लेंगे तो उसको यूज करने का तरीका हो जाता है। जैसे हमने उसमें बताया था कि जो बिजली की चमक को लेकर कि किसी के दिमाग में आया और उसने जो है सारे बल्ब को जला दिया और उजाला हो गया। तो इस चीज़ को हमको समझना है, तभी टेक्नोलॉजी को यूज करने को आएगा, नहीं तो हमको सब लगेगा कि फालतू है, ठीक है। क्योंकि ये टेक्नोलॉजी कहीं ना कहीं हमारे जो है बहुत काम का टेक्नोलॉजी होता है, जो साइंस का then है कि हमारे सारे देखा जाए तो टाइम को बचाने का बहुत ही बड़ा योगदान है साइंस का। जैसे जैसे साइंस जो विज्ञान अपना कदम आगे बढ़ाता बढ़ाता जा रहा है, ऐसे ऐसे हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें इजी हो जाएगा, कठिन नहीं होगा। लेकिन अब चूँकि उस लेवल का जो हमको थॉट्स रखना चाहिए, और हमने इसको इसलिए बताया था कि ये यूनिवर्स खुद ब खुद अपडेट होता है और इस यूनिवर्स में हम भी हैं, तो हमको भी जो है जैसे एक मोबाइल की अपडेटिंग आती है तो ऐसे हमारा भी अपडेट आता है। लेकिन हम जब इसको खाली रखते हैं इसके टोकरी को, तभी उसमें नया इन्फॉर्मेशन घुस पाता है, ठीक है, नहीं तो इन नहीं होगा, वो खाली ऊपर ऊपर फ्लैश होके रह जाएगा। लेकिन जैसे जिसका ये जो है खाली रहता है तो उसमें नए नए जो है आइडियाज़ और जो नए नए, क्योंकि कोई भी आइडियाज़ अगर फ्लैश होती है इंटरनल तो वो निकलना चाहती है प्राकृत में। क्योंकि आप कभी-कभी देखते होंगे कि कोई भी आइडिया आपको आया आपने उसमें काम नहीं किया, लेकिन आया छोड़ दिए, फिर कुछ दिन बाद आप देखते हैं कि हाँ दूसरा व्यक्ति जो है उसको ऐसा ऐसा बनाया है, तो आपको याद आएगा कि अरे ये आइडिया तो हमको भी आया था। तो वो आया था, उस पर काम करने की ज़रूरत थी, क्योंकि उसके साथ साथ सारी लर्निंग रहती है, वो भी अधूरा ही रहता है, लेकिन उसको पूरा करने के लिए जब आप उस पर काम करते हैं तो अंदर से आता है कि इसको वो आपको उस वीडियो तक पहुंचा देगा, उस आदमी तक पहुंचा देगा जहां पे जब आपको ज़रूरत होगा, वो यूनिवर्स अपने आप वहाँ पे ऑटोमेटिक मिला देगा। जिस व्यक्ति से आप उसे जानते नहीं होंगे, अचानक कैसे कैसे आप उसके हाथ नहीं देख पाएंगे, वो कहाँ से कहाँ किसको पहुँचा देता है, कहाँ से कहाँ वापस कर देता है, उसके पास इतने हाथ हैं। देखिए एक और बात बताते हैं आपको, जो हमारा दिमाग जहाँ तक काम कर रहा है कि जैसे ये स्पेस देख रहे हैं, यहाँ पे जो हमारा वाईफाई सिग्नल या जो भी ब्लूटूथ सिग्नल जो भी यहाँ पे ट्रेवल होते हैं डेटा, तो ये स्पेस में जो भी ट्रेवल हो रहे हैं, तो ये मान लीजिए बिना वायर के ये एक वेव फॉर्म के रूप में जो है का मतलब निकलते हैं, वो चीज़ें आप देख नहीं पाते। लेकिन यहाँ पे वो किसी न किसी मतलब उस कैरियर पे, कैरियर मतलब होता है कि पहले एक वेव, जो वेव को ट्रेवल करने के लिए एक कैरियर बनाया जाता है, जैसे बैंड होता है तो बैंड में क्या होता है कि शॉर्ट बैंड, मीडियम बैंड, तो band as a carrier, carrier पे फ्रिक्वेंसी की ट्रेवल की जाती है, तो उसका एक एरिया बेसिस होता है कि एक वेवलेंथ होता है, दूरी होती है, तो उसी के अनुसार वो वेव ट्रेवल करते हैं। अब हमने जो कल बताया था कि जो उस वीडियो में स्विचिंग के लिए, अब यहाँ पे हमारी जो फीलिंग है जहाँ तक है, आप इसको समझिए कि जैसे यहाँ से ये स्काई से और इस वाटर तक, यानी ये हमारा बीच में जो है ये धरती हमारा अर्थ है और ये नीचे हमारा जो है वाटर लेवल है, तो इसके बीच में जो है ये जो स्विचिंग होता है और ये सारा एनर्जी है, तो ये चीज़ें क्या होता है कि हमारे जो पानी में भी देखिए, पानी हमारा जीवन क्यों कहा गया है, क्योंकि इसमें भी ऊर्जा होती है और हमारे जो है सत्तर परसेंट ब्लड है, ब्लड में पानी की मात्रा है। और हमने उसमें जो कलर, जो उसका रेजिस्टेंस कलर कोड के बारे में जब बता रहे थे तो उस समय भी हम बताए थे कि जो हमारा ब्लैक से स्टार्टिंग होता है और वाइट यानी नाइन यहाँ तक का जो वही चीज़ें हमको जो समझ में आया है वही फीलिंग हम आप लोगों के साथ शेयर किया हूँ। तो इस पे आप जब थोड़ा सा माइंड लगाइएगा, जो लोग काम करते हैं पहले से काम किए होंगे इस पे, और जो हमने जो इसका कैपेसिटर का, पीएफ का और ये जो कॉयल का, ये जो मैग्नेटिक फील्ड का बात किया है, वो सब जो रेडियो पे काम किए होंगे उनको वो सारी चीज़ें पहले ऑडियो के रूप में, वीडियो तो अब आने लगा है, खैर उस पर मोबाइल पे देख सकते हैं, लेकिन वहाँ से जब आप उस पर थोड़ा सा माइंड लगाएंगे तब ये चीज़ें समझ में आएंगी, ये टोटल, ठीक है। और इसमें हमारा भी जो है ये क्लियर हो जाएगा कि हम जो भी हैं, हम भी एक एनर्जी ही हैं, ठीक है। और हर व्यक्ति जो है एक अलग अलग एनर्जी है, उसकी अलग अलग एक दुनिया है, ठीक है। उसी के हिसाब से वो बिहेव करता है। अगर जिसका दुनिया से मैचिंग हो गया तो उसका अपना एक संसार बन गया और उसके जाने के साथ साथ उसका संसार भी चला जाता है, ठीक है। तो इसी चीज़ को हमने आपको शेयर किया हूँ और अगर इस पर जो लोग थोड़ा सा माइंड लगाएंगे तो समझेंगे कि ये सारा स्पेस में जो भी चीज़ें घटित हो रही हैं कैसे कैसे काम करती हैं बिना वायर के। ये एक ऑटो सिस्टम है, ठीक है। ये ऑटो सिस्टम इसलिए कह रहे हैं कि सारा चीज़ यहाँ पे एक सिस्टम है। सिस्टम को जानना ज़रूरी होता है कि एक सिस्टम ही एक ऐसा चीज़ है कि जो बदलता नहीं है। बाकी हर चीज़, हर नॉलेज बदल जाएगा, हर चीज़ें अपडेट हो जाएंगी। कोई चीज़ मतलब सही गलत का कब वो क्लियर होता है कि सही उसे कहते हैं कि जो चीज़ें बदला ना जा सके। तो बदला क्या नहीं जाएगा जाएगा इसका जो सिस्टम है यूनिवर्स का, वो चीज़ें चेंज नहीं होगी, बाकी हर चीज़ बदला जाएगा। कल हम भी नहीं रहेंगे और जो सिस्टम है वो भी, जैसे C R T T V पहले था, ब्लैक एंड वाइट था, वो चीज़ें देखिए सब दिन ब दिन, अगर वो सत्य होता तो अब रहता नहीं, लेकिन एक वो स्टेप है, step by step, step by step आगे क्या बनेगा वो ऊपर वाला जाने जो भेजता है, ठीक है।